ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, गर्भवती महिला में देखिए ऐसे कौन से लक्षण दिखाई देते हैं बेटा होने के, उसकी जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, कोई भी लक्षण देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, लेकिन ये जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं ये हमारे बड़े बुजुर्गों के आधार पर है और कम से कम दस गर्भवती महिलाओं में से आठ गर्भवती महिलाओं पर ये बिल्कुल सही पाए गए हैं, उसके आधार पर हम आपको जानकारी दे रहे हैं। और देखिए सेवेंटी एटी परसेंट ये बिल्कुल सही निकलते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी का देखिए वैज्ञानिक तथ्य पर कोई आधार नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों, इस वीडियो का उद्देश्य लड़का लड़की में भेदभाव करना नहीं है और आपसे यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को गलत नज़रिए से ना देखें, ये केवल आपकी जिज्ञासा को दूर करने के लिए बनाई गई वीडियो है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने Vrat Katha Astrologer चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, हर गर्भवती महिला में देखिए हार्मोनल चेंजेस के कारण, क्योंकि हर महिला में अलग अलग हार्मोनल चेंजेस होते हैं तो अलग अलग लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन बहुत अधिक ये माना जाता है कि अगर आपको तीसरे महीने के बाद अगर आपके हाथ पैर ठंडे रहते हैं तो यह बेटा होने का लक्षण माना जाता है। साथ ही दोस्तों, अगर आपको बाईं करवट से सोते समय मतलब आरामदायक लगता है, आप बाईं करवट से सोना ज़्यादा पसंद करती हैं तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। गर्भवती महिला के चेहरे पर देखिए पहले से अधिक अगर मतलब मुहासे हो गए हैं, चेहरा डल पड़ गया है, तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। चौथे पाँचवें महीने के बाद अगर गर्भवती महिला को भूख ज़्यादा लगती है, सामान्य से ज़्यादा लगती है, अलग-अलग चीज़ों का मन करता है, बार-बार आपका मूड भी स्विंग करता है, यानी बार-बार ही आपका स्वभाव बदलता रहता है, कभी आपको मतलब खुशी महसूस होती है, कभी आपको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको देखिए उल्टियाँ कम होती हैं या आपका उल्टी का मन करता है लेकिन आपको उल्टी नहीं आती है, आपका जी हो रहा है उल्टी जैसा लेकिन आपको उल्टी नहीं आ रही है, तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। वहीं पर दोस्तों, अगर आपके मोस्टली जैसे कमर में कमर में पेन रहता है, कमर में दर्द रहता है, पैरों में दर्द रहता है, यानी अगर आपके देखिए नाभि के निचले हिस्से में अधिकतर पेन रहता है, दर्द रहता है और आपके ज़्यादातर दाएँ हाथ में, दाएँ लेग में, मतलब राइट हैंड में और राइट लेग में अगर आपको ज़्यादातर दर्द या खिंचाव महसूस होता है तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। वहीं पर दोस्तों, अगर आपकी देखिए दाईं ब्रेस्ट यानी राइट ब्रेस्ट का साइज लेफ्ट वाली से बड़ा है और आपकी जो निप्पल है उसका रंग भी डार्क है और जो उसका डार्क कलर है वो ज़्यादा फैला हुआ है, तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। राइट वाली ब्रेस्ट में यानी दाहिने स्तन में अगर दूध पहले आना आता है यानी गाढ़ा दूध आता है तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है।
अगला लक्षण है दोस्तों, नाभि के ऊपर और नाभि के नीचे की तरफ अगर आपकी बिल्कुल सीधी लाइन बन रही है तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों, अगर गर्भवती महिला की देखिए, अगर बच्चे की जो हार्ट बीट होती है 150 से कम होती है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। साथ ही दोस्तों, अगर आपके बच्चे ने जो मूवमेंट है यानी हलचल देरी से करी है, यानी चौथे पाँचवें महीने में उसने हलचल यानी मूवमेंट करनी शुरू करी है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला चलते समय अपना दाहिना पैर आगे बढ़ाती है और उठकर, मतलब जब बैठी हुई है तो उठती है, उठते समय अपने राइट हैंड का सहारा लेती है तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। तो अगला लक्षण है दोस्तों, गर्भवती महिला के यूरिन से भी देखिए ये पता लगाया जा सकता है कि उसको बेटा होगा या बेटी होगी। दोस्तों, आप टेस्ट करके भी देख सकते हैं। आप देखिए सुबह का मॉर्निंग का जो यूरिन होता है उस पर आप एक चम्मच जो मीठा सोडा होता है या बेकिंग पाउडर होता है वो डालकर देखें, अगर उसमें झाग नहीं निकलता है तो यह बेटा होने का लक्षण माना जाता है। साथ ही दोस्तों, अगर गर्भवती महिला का यूरिन का जो रंग है बहुत अधिक डार्क है, मतलब बिल्कुल डार्क येलो कलर है, तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। वहीं पर अगर मतलब यूरिन का कलर मतलब लाइट है, पिंक है या फिर वाइट है तो यह लक्षण बेटी होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला के बाल पहले के मुकाबले मतलब तेज़ी से बढ़ने लगे हैं, घने हो गए हैं, तो यह भी बेटा होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों, ये बहुत सारे लक्षण हमने बताए हैं। अगर आप में एक या दो भी दिखाई देते हैं तो आप एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि आपके घर में आने वाला जो नया मेहमान है, मेंबर है, वो एक बेटा ही होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को।